नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका BK Allrounder चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं गुड हेल्थ कैप्सूल के बारे में पूरी जानकारी। तो दोस्तों आपसे अनुरोध है कि आप वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं दोस्तों, ये है Pacific Meditech private limited company के द्वारा बनाया हुआ गुड हेल्थ कैप्सूल। और दोस्तों इसका जो रेट है वो एक सौ पचहत्तर रुपये है इस समय जो हमारे पास है इसका। और multivitamin, multi minerals and antioxidant soft gelatin capsule ये होता है। और दोस्तों इसमें इसके कंटेंट की बात कर लें तो इसका कार्बोहाइड्रेट, शुगर, डाइटरी फाइबर और saturated fatty acids, polyunsaturated fatty acids, trans fatty acids, cholesterol और vitamin A, vitamin E, vitamin D three, vitamin C, vitamin B one, vitamin B two, vitamin B six, vitamin B twelve, nicotinamide, folic acid, ginseng extract powder. ये जो है दोस्तों इसका साल्ट है। तो आपको बताना चाहेंगे कि किन किन समस्याओं में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और किन लोगों को इसका इस्तेमाल करना चाहिए और किस उम्र के लोगों को इसका इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि इसका इस्तेमाल जो है 12 साल से ऊपर वाले ही करें और डॉक्टर की देखरेख में करें और डॉक्टर के परामर्श के अनुसार करें। तो दोस्तों इसका इस्तेमाल जो है, यदि आप दुबले पतले हैं, आपकी सेहत सही नहीं है, वजन कम है या आपके शरीर में बिल्कुल भूख प्यास सुस्ती लगती है, भूख भी बढ़िया नहीं लगती है, खाना भी अच्छा नहीं लगता है, प्यास नहीं लगती है, दिमाग में टेंशन रहती है, दुबले पतले हैं, तो इन समस्याओं में आप इसका इस्तेमाल दिन में एक बार या दिन में सुबह और शाम दो बार कर सकते हैं। वो डॉक्टर डिसाइड करेंगे कि आपको कितनी बार लेना है, दिन में एक बार या दो बार। और दोस्तों इसके अलावा यदि आपके शरीर में विटामिन ए की कमी है या विटामिन ई की कमी है, विटामिन, विटामिन डी थ्री की कमी है, विटामिन सी की कमी है या विटामिन बी वन की कमी है या विटामिन बी टू की कमी है या विटामिन बी सिक्स की या विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है, तो इन सभी विटामिन्स की कमी को पूरा करने के लिए भी आप इस कैप्सूल का इस्तेमाल दिन में एक बार या दो बार कर सकते हैं, डॉक्टर की देखरेख और डॉक्टर के परामर्श के अनुसार। और दोस्तों इसमें फोलिक एसिड भी होता है, तो फोलिक एसिड होने के कारण आपकी भूख खूब बढ़ती है, खाना अच्छा लगता है, खाने में टेस्ट आता है और आपके शरीर को लगता है। इसके अलावा दोस्तों ये लीवर के जो सुस्तीपन होती है, जो लीवर जिस जिन लोगों का सही से काम नहीं कर रहा है तो उनके लीवर को भी ये प्रोटीन देता है, लीवर को भी ये ताकत देता है, लीवर को बढ़िया काम करने के लिए प्रेरित करता है, जिससे कि आपका लीवर अच्छे से खून बनाता है, भूख बढ़ाता है और आपके खाने को आसानी से डाइजेस्ट करता है, पचाता है, जिसके फलस्वरूप आपके शरीर में एनर्जी, चुस्ती, फुर्ती और खून की मात्रा पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों, जो महिलाएं गर्भवती हैं और उनको कमजोरी है, जो कि आम बात है, गर्भवती महिलाओं में कमजोरी आना एक बहुत ही आम बात होती है, तो उन महिलाओं को भी कमजोरी में इस कैप्सूल का इस्तेमाल दिन में 2 बार या 1 बार करना चाहिए। अपने गायनोलॉजिस्ट से संपर्क करने के बाद अपनी गायनोलॉजिस्ट की राय और पर, परामर्श के अनुसार। और दोस्तों, जिन लोगों के शरीर में थकान रहती है, बीपी कम रहता है, उनका किसी काम में जी नहीं लगता है, यही लगता है कि हर समय लेटे रहें, तो ऐसे लोगों को भी इस कैप्सूल का इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे कि उनका शरीर एनर्जेटिक हो जाए और उनके शरीर में ऊर्जा तैयार हो जाए, जिससे कि वो अपना काम टाइम से कर सकें और उनको आलस और सुस्ती बिल्कुल भी ना लगे। और दोस्तों, बच्चे जो 12 साल से नीचे के हैं वो इस कैप्सूल का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। यदि डॉक्टर अपने अनुभव और अपने एक्सपीरियंस के अनुसार देना चाहें तो किसी बच्चे को दे सकते हैं, वरना ये 12 साल से नीचे के बच्चों के लिए बिल्कुल भी नहीं है। और दोस्तों, ये कैप्सूल जो है पेट की सभी समस्याओं में भी काफ़ी कारगर होता है, जैसे कि पेट सही ना रहता हो, पेट में भूख ना लगती हो, पेट फूल जाता हो, डकारें आती रहती हों, खट्टी खट्टी जलन पड़ती हो, तो इन सभी समस्याओं को ठीक करने के लिए भी आप इस कैप्सूल का इस्तेमाल कर सकते हैं। दिन में 1 बार या 2 बार डॉक्टर की देखरेख और डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ये कैप्सूल बहुत ही बढ़िया काम करता है।